हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है यहाँ पे न्यूजीलैंड बनाम बांग्लादेश एंड ये खेला जाएगा the M A Chidambaram stadium Chennai में, चेपॉक, जहां हमने देखे थे थोड़े स्लो कंडीशंस, तो काफी इंटरेस्टिंग होगा ये प्रीव्यू, एंड तक बने रहिए। And before you start watching remember to hit the like button and bell icon जरूर हिट करिएगा अगर आप नए हैं इन प्रीव्यूज पे। मेरी विन प्रेडिक्शन इस गेम के लिए न्यूजीलैंड है, बट मैं, मैं ये कहूंगा कि एकदम एक 55-45 वाला गेम है। बांग्लादेश की जो स्पिन अटैक है काफी स्ट्रांग है, so I don't think there be much to choose from. And हमें पता है कि न्यूजीलैंड ने जब भी बांग्लादेश को विजिट किया है ऐसे ही विकेट्स पे विजिट किया है एंड बांग्लादेश भी कुछ मैचेस वहां पे जीता है, तो मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि ये वन साइडेड गेम बिल्कुल भी होगा। स्मॉल लीग्स हमारे रेगुलर MyMaster11 पे ही खेलेंगे। ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड एक बहुत बड़ा गिव अवे है वहां पे भी, तो बिल्कुल जुड़िएगा। अब चलते हैं आगे के preview, pitch report, weather report and बाकी सब की तरफ। उससे पहले एक और बात जो आपको बिल्कुल याद रखनी है to sign up on Exchange22 rupees fifty real cash आपको मिलेगा वहां पे, so don't miss out on this chance. Bonus cash, real cash दोनों साथ साथ में, so ensure you sign up. And जो फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ आपको मिलेंगी at the rate fantasy cric pro on Telegram. 6.4 के सब्सक्राइबर्स जो दूसरे चैनल से सारे फेक हैं उन पे मत ज्वाइन करना, and better to join from the link in the description of this video. वहां पे पहला लिंक जो है Telegram channel का है, तो वहीं से जुड़िए, बेटर रहेगा। एंड Twitter के लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही है। तो वेदर रिपोर्ट की बात करें, clear game, clear weather, sunny game expect, sunny weather राधा हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं एंड थोड़ी ह्यूमिडिटी तो होगी जैसे लास्ट गेम में भी थी, and that makes batting little bit difficult. इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा। अब चलते हैं पिच रिपोर्ट की तरफ। इतना इजी तो नहीं है यहाँ पे बैटिंग करना, ये हम सब जानते हैं। ग्राउंड डायमेंशंस आप देख सकते हो, एक साइड 67, 66 मीटर्स, स्ट्रेट है 58 मीटर्स एंड दूसरे साइड है 73 and 74 metres. So not short by any stretch of the means. And जब जो लास्ट ओडीआई हुआ था इंडिया ऑस्ट्रेलिया वाला, मार्च में भी चैलेंजिंग पिच था, जो पहला वर्ल्ड कप गेम था वो भी चैलेंजिंग पिच था, तो आसान ट्रैक बिल्कुल भी नहीं है। बट जो बैटर जब यहाँ पे सेट हो जाता है तो खेलना आसान हो जाता है, यहाँ पे स्टार्ट करना ज्यादा मुश्किल है। तो ये क्या साइन है आपके लिए कि जो भी प्लेयर स्टार्टिंग में हड़बड़ाहट में खेलने की कोशिश करते हैं वो आपके लिए कम फैंटेसी वैल्यू देकर जाएंगे इस मुकाबले में। तो ये हुई पिच रिपोर्ट की बात। बाकी I think मेरे हिसाब से pitch report and pitch analyse करने से बेटर तरीका कोई भी नहीं कि आप पिछले गेम के जाके खाली 10-15 बॉल हाईलाइट्स देख लो, समझ जाओ बॉल बाय बॉल की पिच कैसा बिहेव कर रहा है। बट एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज है जो मैं आपके साथ आगे यहाँ पे शेयर करूंगा, वो है एवरेज टर्न। अब यहाँ आप देख सकते हो कि एक्चुअली चेन्नई को अब तक उतना टर्न नहीं मिला है, वाइल हैदराबाद एंड अहमदाबाद को ज्यादा टर्न मिला है, फिर भी हम कह रहे हैं कि वो बेटर बैटिंग पिचेस हैं। अब क्यों है ये आप जब नेक्स्ट स्लाइड देखोगे तो समझ जाओगे। तो एक बात तो ये है कि एवरेज स्पिन ज्यादा है, बट ज्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या है, आप देख सकते हो यहाँ पे एक ही स्पॉट से वेरिंग अमाउंट्स ऑफ टर्न है।
एक, एक जो बॉल है 2.7, 2.4 डिग्रीज टर्न कर रहा है, दूसरा बॉल 5.4 डिग्रीज टर्न कर रहा है, तो कंसिस्टेंट अमाउंट ऑफ टर्न नहीं है। इससे क्या होता है, बैटर के मन में शंका पैदा होती है कि अगला बॉल कितना टर्न होगा एंड मैं कैसे उस बॉल को खेलूं। तो हेंस ये जो चीज है बहुत ही की बात, बात का ध्यान रखिएगा कि this will make the real challenge. जब बॉल एक बॉल ज्यादा टर्न होती है, एक बॉल कम, तो वहीं पे चैलेंजेस पैदा होती है फॉर द बैटिंग टीम। ये जडेजा वर्सेस स्मिथ की बैटल जो एक ओवर जहां पे उन्होंने जाके उन्हें आउट किया था। स्क्वाड न्यूज ये है, Kane Williamson likely to start, Tim Southee भी मोस्टली फिट होंगे, तो ये दोनों को खेलना बहुत ही काफी लाइकली है इस मुकाबले में। उसके अलावा एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की बात की जाए तो न्यूजीलैंड की तरफ से आपको काफी चेंजेस यहाँ पे दिख सकते हैं। Will young में भी बाहर जाए फॉर केन विलियमसन। अब बैटिंग ऑर्डर क्या होगा ये तो समय ही बता पाएगा, but Will Young for Kane Williamson. उसके अलावा इश सोढी भी अंदर आ सकते हैं, काफी स्लो ट्रैक है। टिम साउदी ये कह रहे हैं कि फिट है, तो अगर फिट है तो इनका भी आना लाइकली है। सबसे सीनियर इनके जो पेस बॉलर हैं टिम साउदी हैं, एंड प्लस याद रखिए चेन्नई के लिए खेल चुके हैं। इस जो लाइनअप में डेविन कॉनवे चेन्नई के लिए खेल चुके हैं वापस, तो जो कंडीशन की अच्छी परख है ये इन प्लेयर्स को हो सकती है। मैट हेनरी भी खेल चुके हैं, बट वो काफी साल पहले की बात है। बांग्लादेश की बात की जाए तो एक बड़ा चेंज जो मुझे लग रहा है वो हो सकता है एक पेसर को हटा के नसूम अहमद को ले आए। नसूम अहमद ऐसे टाइप के ट्रैक्स पे टोटली प्रो है जहां पे वेरिंग अमाउंट्स ऑफ टर्न होता है, जहां पे कभी बाउंस हो लो हो, इन टाइप के ट्रैक्स पे नसूम अहमद काफी अच्छे हो सकते हैं। प्लस याद रखिए नसूम अहमद न्यूजीलैंड के सामने ऑलरेडी बांग्लादेश में सीरीज खेल चुके हैं, तो जानते हैं कि किन प्लेयर्स को कैसे टारगेट किया जाए। सो I won't be surprised अगर नसूम अहमद इस गेम में अपनी जगह ढूंढ ले। उसके अलावा remember to sign up on both these apps, MyMaster11 no GST app and Exchange22 no GST and no TDS. दोनों ऐप्स के लिंक्स है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से जाके जुड़ जाइएगा। अब चलते हैं प्लेयर वन पेजेस की तरफ एंड स्टार्ट करेंगे विद टीम न्यूजीलैंड। पहले प्लेयर है डेविन कॉनवे। आई थिंक वैसे मैं कहता कि ये पिच इन्हें ज्यादा सूट नहीं करती, बट क्योंकि ये पिच पे ये बहुत खेल चुके हैं तो वो हिसाब से उनकी अडेप्टेबिलिटी बेटर रहेगी इस ट्रैक पे, हेंस मैंने वहां पे एक टिक किया हुआ है। उसके अलावा Matchups इनके अच्छे हैं एंड रिकॉर्ड्स तो आप जानते ही हैं, तो उस तरफ मैं नहीं जाता। जैसे आपको पता है मैं नंबर्स इंटेंसिव अपने प्रीव्यू नहीं रखता, मोर अबाउट जो आप समझिए एंड जो आप सीख पाए इस प्रीव्यू से वो मेरे लिए ज्यादा बेहतर है। एक जो चीज है कि इन्हें जल्दी टारगेट किया जा सकता है विद सम ऑफ स्पिन, वो एक जीएल सिनेरियो आपके लिए बन सकता है, स्पेशली अगर चेस कर रहे हैं इस टाइप के ट्रैक पे। Anything above two fifty, two sixty will be a tricky chase, इस बात का ध्यान रखिएगा। Will young even though बहुत अच्छी पारी खेली थी इन द लास्ट गेम, हो सकता है कि इस गेम में इन्हें मौका ना मिले एंड रचिन रविंद्र इस स्लॉट में आके ओपनिंग कर लें, तो ये एक देखने लायक बात होगी कि कौन खेलेगा एज ओपनर यहाँ पे। एंड, uh, एक जो क्रूशियल बात है इनके लिए, ऑफ स्पिन अच्छा खेलते हैं, लेफ्ट आर्म स्पिन के सामने इन्हें तकलीफें हो सकती है एंड उनका एक, इनका एक इंटरेस्टिंग मैचअप भी है जो हम डिस्कस करेंगे आगे। तो ये हुई विल यंग की बात। केन विलियमसन की बात करें, आई थिंक एक क्लास खिलाड़ी हैं, इनके बारे में जितना कहा जाए उतना कम।
एंड बहुत ही अच्छे इनिंग्स पेसर हैं। फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से ऐसा नहीं होगा कि पहले ही कुछ बॉलों में आके आउट हो रहे हैं, बहुत ही ऐसे कम बार देखते हो आप केन विलियमसन के साथ। एंड I think एक अच्छे खासे खिलाड़ी आपके लिए यहाँ पे बन के आ सकते हैं। सिर्फ एक जो सिनेरियो हो सकता है इनके लिए ड्रॉप करने का, इस ग्राउंड पे तो बिल्कुल नहीं है यहाँ पे मूवमेंट नहीं होती, बट ट्रैक्स जहाँ पे मूवमेंट हो एंड आपको लग रहा है जल्दी सीम हो, वहां भी सिर्फ जीएल टीम्स में आप इन पे चांस ले सकते हो। फिर चलते हैं रचिन रविंद्र की तरफ, वापस एक बहुत ही इंटरेस्टिंग खिलाड़ी, बहुत अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं off late and flamboyant left arm spinner, bat के साथ वैल्यू। I think ऐसे टाइप की पिच पे तो ये top captaincy vice captaincy candidate बन जाते हैं, टॉप ऑर्डर में आके खेलेंगे। बट एक बात का ध्यान रखिए कि with Kane Williamson coming in हो सकता है कि वो ऑर्डर में थोड़ी बहुत चेंजेस हो, तो उसका ध्यान रखिए कि क्या ऑर्डर फाइनल बनेगा एंड वही हिसाब से टीम बनाएंगे हम अपनी। डैरिल मिचेल I think बहुत अच्छे प्लेयर में प्लेयर हैं, फॉर्म भी अच्छा है इनका। एक जो इनके लिए कंसर्न हो सकता है कि ये ऑन the up खेलना पसंद करते हैं। अब जब आप ऑन the up खेलते हो on a track with some spin, वहां पे चांस बनता है आपका जल्दी आउट होने का। तो वाइल बेस्ड ऑन फॉर्म मैं इन्हें ड्रॉप नहीं करूंगा, बट ग्रैंड लीग्स में इस बात का ध्यान आप बिल्कुल रखिएगा। एंड याद रखिए कि आप सब इस वर्ल्ड कप लीडर बोर्ड में पार्ट ले on the MyMaster11 app. यहाँ पे आपके लिए बेस्ट ऑफर्स हैं एंड साथ साथ में कुछ टॉप प्राइजेस हैं। आपको क्या करना है, सिर्फ ग्रैंड लीग में पार्टिसिपेट करना है एंड आप जीत सकते हो top prizes. So don't forget to participate in this leader board, just participate in the grand league and आपका पार्टिसिपेशन यहाँ पे भी ऑटोमेटिकली हो जाएगा। लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, हमारा Refer Code है FCP। एंड अगर आप बड़े इन्वेस्टर हो तो ये ऑफर आपके लिए अच्छा है। हर दिन जो हाईएस्ट इन्वेस्टर्स हैं यहाँ पे वो जीतेंगे आईफोन का चांस यहाँ पे। तो जो भी हाईएस्ट इन्वेस्टर है of the day on the app gets the chance to win this iPhone. So two big offers for all of you. आप चलते हैं नेक्स्ट प्लेयर की तरफ, Tom Latham. I think pitch इन्हें मे भी ठीक ठाक सूट कर जाए, बट याद रखिए थोड़ा नीचे आते हैं तो इनके लिए अपॉर्चुनिटी कम बन सकती है। साथ साथ में स्पिन के सामने थोड़े एवरेज स्टार्टर हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि बांग्लादेश के पास practically all types of spinners है except for wrist spinner in the middle overs. तो I think इनका भी वहां पे एक प्रॉब्लम बन सकता है। And I think most of us will go with Devon Conway anyway. तो मे बी अगर आप एक कीपर के साथ ही जा रहे हो तो ये सिर्फ एक ग्रैंड लीग पिक ऑप्शन बन जाते हैं आपके लिए। Glenn Phillips, I think with the bat while ये ट्रिकी पिच होगी इनके लिए, विद the ball इनकी वैल्यू आप यहाँ पे अंडरमाइन नहीं कर सकते हो क्योंकि कोई भी ऑफ स्पिनर नहीं है न्यूजीलैंड के पास, एक ही ऑफ स्पिनर है जो है ये। एंड याद रखिएगा कि जो बांग्लादेश के पास टॉप ऑर्डर है वहां पे कुछ लेफ्ट आर्म बैटर्स हैं, तो मे बी ये मेरे पंट पिक हो क्योंकि इस गेम में इनकी value while with the bat 50-50 हो सकती है, but with the ball and in the outfield इनकी वैल्यू को आप कभी अंडरमाइन नहीं कर सकते। तो ये हुई ग्लेन फिलिप्स। मिचेल सैंटनर, ये पिच इन्हें सूट करनी चाहिए, ऑब्वियसली चेन्नई के लिए खेल चुके हैं, famous for not getting that many opportunities, but I think इनका इनकी भी वैल्यू मैसिव हो गई। एंड लास्ट गेम में हमने देखा कि जो थोड़ी सी भी टर्न थी उन्हें हेल्प करके गई। So I think Mitchell Santner really good choice and definitely base team में जगह ढूंढेंगे।
मैट हेनरी मेरे लिए थोड़े से 50-50 हैं, जिनका first inning second innings record अच्छा है। अहमदाबाद में भी इन्होंने अच्छा किया जहां पे इतना कुछ था नहीं in the first innings for the pacers, तो हेंस अभी के लिए यहाँ पे टिक है, but based on the toss and based on the pitch report इन पे एक कॉल लिया जाएगा कल। तो ये वही मैट हेनरी की बात। ट्रेंट बोल्ट की बात की जाए तो ऑब्वियसली एक क्वालिटी पिक है, एंड याद रखिए कि जिस टाइप के प्लेयर हैं, कुछ ऐसे क्लास के प्लेयर्स हैं जो कभी-कभार पिच को totally out of the ruling निकाल देते हैं, तो ये उस टाइप के प्लेयर हैं। तो वाइल पिच इन्हें बिल्कुल नहीं सूट करेगी, फॉर्म इनका थोड़ा अप एंड डाउन रहा है। बिफोर दिस वर्ल्ड कप काफी अच्छे फॉर्म में थे एंड अब इनका फॉर्म थोड़ा सा ऊपर नीचे है, तो इस बात का ध्यान रखिए। बट क्योंकि सामने बांग्लादेश है, वही एक इशू है कि टॉप ऑर्डर इनके सामने विकेट्स जाके दे सकती है, even though the pitch doesn't suit, इनके जिस टाइप की बॉलिंग है वो बिल्कुल सामने वाली टीम को रैटल कर सकती है। लॉकी फर्गसन, आई थिंक ये एक मेरे लिए हो सकते हैं, आप कह सकते हो एक underrated pick on such a track, अगर खेलते हैं ऑब्वियसली तो, क्योंकि क्या होगा कि इन, इनकी जो पेस है वो सामने वाली टीम को रैटल कर सकती है, प्लस ये डेथ में कभी कभार स्लोअर वंस भी लेके आते हैं, जब आप 150 डाल रहे हो एंड फिर एक नेक्स्ट बॉल स्लोअर वन डाल देते हो तो वो एक काफी ट्रिकरी हो जाती है for the batting team. But इनका खेलना आई थिंक अनलाइकली इस मुकाबले में, खेलते हैं तो बिल्कुल कंसिडर करूंगा। इस सोडी विदाउट गोज विदाउट सेइंग बिल्कुल इन्हें लिया जाएगा इन द साइड, क्योंकि जिस टाइप का ट्रैक है, ट्रैक सेम रहा तो गोज विदाउट सेइंग ये बिल्कुल टीम में एक जगह ढूंढ लेंगे। Tim Southee, I don't know कि इस टाइप का ट्रैक कितना सूट करेगा, प्लस अगर पूरी तरीके से मैच फिट है या नहीं, पूरा कोटा इन्हें मिलेगा या नहीं, ये कुछ सवाल है जिनका मे बी हमें कल थोड़ा सा क्लोजर टू टाइम जवाब मिल जाए। बट पहले बॉलिंग करेंगे तो फिर भी इन्हें ड्रॉप करना काफी मुश्किल होगा। एंड हमें पता है कि ये कितने एक्यूरेट हैं एंड एक्यूरेसी से इनको कितना आ, क्या कहते हैं रिटर्न्स मिलता है, साथ साथ में इनके पास कुछ अच्छे स्लो वंस हैं in the death. But problem यही है देखने लायक कि किन बॉलर्स को यूज किया जाएगा इन द डेथ, एज अब काफी ऑप्शंस हैं न्यूजीलैंड के पास। So I think a lot of things for us to withdraw from any pre match information जो हमें मिलती है, जहां कैप्टन कुछ कह जाए या कोई दूसरा प्लेयर कुछ कह जाए about his role in the team. तो इस बात रखिएगा। ये हुई टिम साउदी की बात। जिमी नीशम का खेलना काफी अनलाइकली इस गेम में, बट आई मस्ट ऐड कि भाई खेलना अनलाइकली है, इनका इनका जो पेस है उस पर जब आप स्लोअर वंस डालते हो ऐसे ट्रैक पे तो थोड़ा ट्रिकी हो सकता है। तो just in case by any third और फोर्थ चांस अगर आ जाए तो जीएल में इस बात का ध्यान रखिए, बेस टीम में तो नहीं लेना है इन्हें। अब चलते हैं टीम फर्स्ट प्लेयर आप तानजिद हसन तमीम, आई थिंक एक ठीक ठाक प्लेयर है, रीसेंट फॉर्म इनका ठीक ठाक रहा है, जो वार्म अप गेम था फर्स्ट गेम में थोड़ा अच्छा फ्लो दिखाया इन्होंने, बट एक गेम जहां पे हमें बैटर्स फिट करने में वैसे, वैसे भी मुश्किल होगी, I don't think base team में इन्हें जगह मिलेगी। Liton Das I think last game में एक अच्छी पारी खेली अगेंस्ट इंग्लैंड, बट ये ऐसे टाइप के प्लेयर हैं जिन्हें बैट ऑन बॉल पसंद है, ये चेन्नई पे तो आप बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, तो बेस टीम में मे भी जगह ना मिले, बट क्योंकि रिसेंट फॉर्म अच्छा है एंड बांग्लादेश के I think one of the most important batters है, इन्हें मैं जीएल में जरूर ट्राई करूंगा।
नजमुल हुसैन शांटो I think काफी डिस्कस प्लेयर हैं FCP फैमिली पे, स्पेशली एज काफी बार इन्हें नहीं ले, लिया गया है एंड कब तभी परफॉर्म भी करके गए हैं। बट ये ऐसे टाइप के प्लेयर हैं, मे बी अगर पहली बैटिंग करें तो मैं इन्हें कंसिडर करूंगा। बट एंड एक और दूसरी बात है, इनके साथ कभी कभार ऑफ स्पिन भी डाल लेते हैं। So I think for me 50-50 pick as accumulator style के बैटर हैं, बट न्यूजीलैंड के पेसर्स भी इनके लिए लाइफ इजी नहीं बनाएंगे। एंड अगर आप इनके देखो एटलीस्ट 8 आउट ऑफ 10 इनिंग्स जहाँ इन्होंने बड़ा स्कोर किया है, एक inside edge pass the stump, एक अर्ली चांस जो पकड़ा नहीं गया, तो ये एक ऐसा ट्रेंड मैंने इनके साथ ऑब्जर्व किया है, हेंस मैं ज्यादा नहीं करता। एंड लास्ट गेम में वापस हमने वो बात देखी कि एक अर्ली चांस दिया गया जो हाथ में गया फील्डर के, तो I think इनके साथ एक अर्ली चांस हमेशा अराउंड द कॉर्नर रहता है। तो मेरे लिए एक 50-50 pick. Shakib Al Hasan, no doubt you'll pick him. I think ये ऐसा गेम है जहां आप चारों ऑलराउंडर्स में से चारों को नहीं छोड़ सकते, चाहे वो शाकिब हो, Mehidy Hasan Miraz, Mitchell Santner and Rachin Ravindra. ये जो चारों प्लेयर्स हैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएंगे, क्योंकि चारों स्पिन ऑलराउंडर्स है एंड चारों बैट और बॉल दोनों के साथ आपको वैल्यू दे सकते हैं एंड ऑलरेडी दे चुके हैं in recent games for their respective team. So I think वहां पे ये सब प्लेयर्स एड्रेस हो गए। Exchange22 का लीडर बोर्ड भी करंटली लाइव है विद सम टॉप प्राइजेस, तो इंश्योर आप सब बिल्कुल पार्टिसिपेट करें इस ऐप पे। एंड अब चलते हैं आगे की टीम प्लेयर्स की तरफ। मेहदी हसन मिराज, जैसे मैंने कहा, बिल्कुल रहेंगे टीम में एंड लेफ्ट हैंडर्स के सामने इन्हें यूज किया जाएगा। कभी कभार इनका कोटा कट कर दिया जाता है, जो हमने लास्ट गेम में भी देखा, बट ऐसे टाइप के ट्रैक पे जो थोड़ा स्लोअर है मे बी इनकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाए एंड ऐसे टाइप के ट्रैक पे विद द बैट भी ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। मुशफिकुर रहीम पहले इनिंग्स में खेलेंगे तो मे बी जीएल में कंसिडर कर सकते हो for some batting value and keeping value. Apart from that, like I said, क्योंकि हम ऑलरेडी यहाँ पे बहुत ऑलराउंडर्स एंड बॉलर्स को फिट कर रहे हैं, I don't think base team में इन्हें जगह मिलेगी। फिर चलें तौहिद हृदय की तरफ, काफी स्टेबल प्लेयर हैं, स्पिन को अच्छा खेलते हैं, जीएल में इन्हें बिल्कुल ट्राई करेगा एंड ये कभी कभार ऑफ स्पिन भी डाल जाते हैं। तो अगर बांग्लादेश यहाँ पे फोर्थ स्पिनर नहीं खिलाती तो मे बी ये बॉल के साथ भी आपको वैल्यू दे पाए। मेहदी हसन, मेहदी हसन राधा, अभी इनके साथ आपने देखा कि इन्हें डेथ में भी यूज किया गया था अगेंस्ट इंग्लैंड, जो इन्हें काफी डेंजरस प्लेयर बना देते हैं with the ball and with the bat. तो I think इन्हें भी बिल्कुल बेस टीम में फिट करने की कोशिश की जाएगी। बट प्रॉब्लम क्या है, इनकी इकोनॉमी बहुत हाई है, ज्यादातर टाइम्स इन्हें जो विकेट्स मिलती है उन्हें जैसे हम फैंटेसी टर्म में कहते हैं जंक विकेट्स ही उन-, इनके हाथ लगती है। तो डिपेंड्स ऑन द टॉस कि कैसे एंड कहाँ फिट किया जाएगा, but that is for Mehidy Hasan. बिल्कुल I think even if he doesn't fit in my base team, GL में 50 टू 60% टीम में फिर भी रहेंगे based on the pitch. Taskin Ahmed, अब ये भी ऐसे टाइप के प्लेयर हैं जो हिट द डेक बॉलर हैं, तो पिच को कभी-कभार आउट ऑफ द कंसिडरेशन कर देते हैं क्योंकि वेरिएबल बाउंस इन्हें भी मिलती है। बट एक प्रॉब्लम है कि लास्ट गेम में इन्हें ज्यादा बैक नहीं किया गया था विद द बॉल, एंड अगर ऐसी बात है मे बी नसूम को खिला जाए इनकी जगह, एंड नसूम ऑब्वियसली इस ट्रैक पे बहुत बड़े एक वेपन बन के आ सकते हैं बांग्लादेश के लिए।
मुस्तफिजुर रहमान की बात की जाए, इनके जो स्लो वंस है ऐसे टाइप के पिच को बिल्कुल सूट करेंगे एंड पहले बॉलिंग करेंगे तो बिल्कुल मेरी टीम में रहेंगे। सेकंड बॉलिंग में आई थिंक 50-50 कॉल, अगर हमें लग रहा है कि 200-250 बन जाएगा ना ट्रिकी चेज, फिर साइड में इन्हें जगह मिल जाएगी। Shoriful Islam generally relies on help of the deck, जो स्टार्टिंग में कभी मूवमेंट हो, एंड लास्ट गेम में भी इन्हें जो विकेट्स मिली वो इस सिनेरियो में मिली जहां पे इंग्लैंड ऑलरेडी हर बॉल को मारने जा रही थी। एक दो जो बॉल्स थे वो काफी इनसे अच्छी थी, बट उसके अलावा I don't think regular scenario में इन्हें एक दो विकेट से ज्यादा मिलती, तो ज्यादातर मेरे बेस टीम में इन्हें जगह नहीं मिलेगी अनलेस पहले बॉलिंग में हम ज्यादा बॉलर्स को स्टैक करने की कोशिश कर रहे हैं। नसूम अहमद वाइल ज्यादा ओडीआईज नहीं खेले उन्होंने, जो भी इन्होंने खेला है काफी इंप्रेसिव रिकॉर्ड रहा है इनका। एंड अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं, फर्स्ट बॉलिंग करते हैं, based on the toss team में जरूर इन्हें भी जगह मिल जाएगी। तो ये हुई नसूम अहमद की बात। Tanzim Hasan, Shakib unlikely to play, Mahmudullah also unlikely to play in this game, but अगर खेलेंगे हो सकते हैं फिफ्थ स्पिनर या फोर्थ स्पिनर बन के आए फॉर द टीम, तो वैल्यू आप इनसे वहां बिल्कुल एक्सपेक्ट कर सकते हो। Matchups की बात की जाए तो टॉम लेथम वर्सेस मुस्तफिजुर रहमान, आप यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्ट्राइक रेट ठीक ठाक है, बट तीन बार आउट हो चुके हैं, तो फर्स्ट बॉलिंग में ये बिल्कुल प्ले में आ सकता है। केन विलियमसन वर्सेस टस्किन अहमद दो बार आउट हो चुके हैं, स्ट्राइक रेट भी कुछ खास नहीं है, तो बिल्कुल इस मैचअप का ध्यान रखिए। And same for Nasum versus Will Young, strike rate सिर्फ 50 ऑड का है एंड नसूम आके पावर प्ले में ही बॉलिंग करते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके अलावा Mehidy Hasan Miraz versus Mitchell Santner, अब obviously Mitchell Santner is the bowler in this case, वापस काफी इंटरेस्टिंग मैचअप है, दो डिसमिसल्स हैं यहाँ पे एंड मेहदी हसन कभी कभार थोड़ा ऊपर आ जाते हैं with the bat. So some interesting matchups here. अब चलते हैं हमारी आज की बेस टीम। तो बेस टीम के पहले इंश्योर कि आप सभी गिव अवे बिल्कुल करंटली ओपन है एंड लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में MyMaster11 App का। तो स्टार्ट करेंगे कीपिंग सेक्शन से। Devon Conway is the best choice from this section. Obviously Tom Latham keeping करेंगे तो वहां से आपको पॉइंट्स मिल सकते हैं। सेम फॉर मुशफिकुर रहीम, चारों कीपर्स खेलेंगे एंड ऐसा नहीं है कि क्वालिटी खराब है कोई भी, भी चारों में से, बट ऑब्वियसली क्योंकि हमें और बॉलर्स की जरूरत होगी in such a game, I am focusing on that. In the batting section Daryl Mitchell जो यूजफुल हो सकते हैं with the ball also, but अब तक यूज नहीं किए गए। केन विलियमसन मुझे लग रहा है खेलेंगे मुकाबला एंड ग्लेन फिलिप्स स्पेशली अगर batting first and bowling second, ये ऑफ स्पिनर है, एक ही ऑफ स्पिनर है इस टीम में unless Kane Williamson plans to bowl, and काफी लेफ्ट हैंडर्स है उस टॉप ऑर्डर में। ऑलराउंडर्स की बात की जाए, I think all the allrounders will be important in this game. Shakib, Rachin Ravindra, Mehidy Hasan Miraz and Mitchell Santner, आप किसी को भी नहीं छोड़ सकते इनमें से, एज सबका वैल्यू एंड रोल काफी इंपॉर्टेंट होगा इस मुकाबले में। मेहदी हसन जो शक मेहदी जिन्हें कहा जाता है, आई थिंक ये भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। हमें पता है कि विद द बांग्लादेश बैटर्स कोई भी किसी भी दिन पर चल सकता है, बट हमें पता है कि इनके ओवर्स भी फिक्स्ड हैं, साथ साथ में बैटिंग भी आनी चाहिए, तो वो हिसाब से from a safety stand point I think ये एक बेटर पिक बनेंगे। एंड बॉलिंग सेक्शन से आई थिंक काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, based on stature, based on form, आपके दो ही पिक्स बन के आएंगे, Trent Boult and Matt Henry.
तो ये बनी हमारी टीम। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो I am more inclined to go with the New Zealand players, even though Shakib भी एक अच्छी चॉइस बनेंगे। अभी के लिए मैं जा रहा हूँ विद रचिन एज कैप्टन, क्योंकि बैटिंग फॉर्म इन्होंने अच्छा दिखाया है। शाकिब के साथ वो फैक्टर हमेशा अप एंड डाउन रहता है। एंड वाइस कैप्टन के साथ जा रहा हूँ मैं विद शाकिब अल हसन। अब अगर मिचेल सैंटनर सेकंड बॉलिंग करते हैं तो वो भी एक बहुत अच्छी चॉइस बन जाते हैं। Mehidy Hasan Miraz is a 50-50 choice according to me. तो ये लग रही है हमारी अब तक की टीम। अब अगर पिच टोटली बदल जाए, एक फ्लैट ट्रैक हो या एक पेस ट्रैक हो, तो वो हिसाब से पूरी टीम बदल जाएगी। बट अभी के लिए ये टीम वही अजम्पशन पे बनाई गई है कि एक स्लो ट्रैक होगा एंड वहां पे टर्न होगा। अब चलते हैं आज के Grand League Options की तरफ। तो Grand League Options, first player obviously Glenn Phillips red में इसलिए मार्क किया क्योंकि मेरे player to watch out for है इस मुकाबले में। Nasum Ahmed while bowling second I think आपको अच्छी वैल्यू दे सकते हैं। अगर हमें लग रहा है बांग्लादेश 200 220 भी बनाएगी तो जरूर लड़ेंगे उस स्कोर पे। High select dropless bomb Will Young obviously क्योंकि स्पिन कंडीशंस है, उन्हें मुश्किलातें आ सकती है। एंड मैट हेनरी क्योंकि कंडीशंस में भी उन्हें खास ना सूट करे, उन्हें मे भी कुछ खास मूवमेंट भी ना मिले इस ट्रैक से। सो हेंस मैट हेनरी थोड़े ज्यादा रिस्की है वो to drop, but just informing you based on the conditions. Grand League captain, vice captain options, Santner bowling second, Conway batting first, batting second, bowling first, Shoriful and Lockie दोनों अगर ऑब्वियसली खेलते हैं ये मुकाबला। And in both situation Shakib, Mehidy and Rachin Ravindra. Already बता चुका हूँ क्यों पिच को काफी मैं डिस्कस कर चुका हूँ in depth in this preview. तो ये हुई हमारी बात about our fantasy team, Grand League options. अब चलते हैं Exchange22 पिक्स की तरफ। उसके पहले अगर आपने लाइक बटन नहीं हिट किया तो अभी अभी जरूर हिट करेगा। So we start with team New Zealand, Glenn Phillips at 40। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ क्यों इंपॉर्टेंट बन सकते हैं इस गेम में। गेम में Mitchell Santner while batting first and bowling second can give you good value. Daryl Mitchell while batting first I think ठीक ठाक प्राइस्ड है। एंड बांग्लादेश की बात करें तो मेहदी हसन आई थिंक एक ठीक ठाक चॉइस है एट 50, बट आई डोंट थिंक ज्यादा उन्हें बाय किया जाएगा। But bowling first Bangladesh pacers I think अच्छे प्राइस पे, चाहे मुस्तफिजुर की बात करें, टस्किन की बात करें या शोरिफुल की बात करें। So I think the Bangladesh pacers can be the ones to watch out for. Ensure आप साइन अप करें on the Exchange22 app. App का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको रुपीज 50 रियल कैश मिल जाएगा ऑन साइन अप। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support, and remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro for all the final teams and updates. जल्दी मिलेंगे।